अगर आप भी हिमाचल प्रदेश की सर्पीली सड़कों पर बस को दौड़ाते हुए रील्स बनाना चाहते हैं तो ये विज्ञापन आपके लिए। वैसे आपको पता होगा कि हिमाचल प्रदेश सरकार ने खासकर जो जो ड्राइवर्स हैं एचआरटीसी के, जो रील्स बनाते हैं ड्राइविंग के समय, तो उनको सख्त लहजे में जो चेतावनी दी है कि ऐसा कोई ड्राइवर करता हुआ पकड़ा गया तो उस पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। तो चलिए अब हम विज्ञापन पर आते हैं। तो देखिए, जे ड्राइवर एचआरटीसी में ड्राइवर अगर आप बनना चाहते हैं तो उसके लिए जो विज्ञापन निकाला गया है, आवेदन मांगे गए हैं और इसमें जो भी डायरेक्शन इंस्ट्रक्शन दी गई हैं इस नोटिफिकेशन में एक एक शब्द मैं आपको बताने वाला हूं। इसके बाद भी अगर आपके माइंड में कोई क्वेश्चन बाकी रहता है तो उसका जवाब फिर आपको एचआरटीसी के कार्यालय में ही मिलेगा। तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि जे जो पद भरे जाने वाले हैं एचआरटीसी में, जे भरे जाएंगे ड्राइवर के लिए। पदों की संख्या दो सौ छिहत्तर, पद का नाम है ड्राइवर चालक, और जे पद भरे जाएंगे कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर, अस्थायी नियुक्ति होगी आपकी। अब हम बात करते हैं शैक्षणिक एवं वांछित योग्यता की। तो शैक्षणिक योग्यता की बात करूँ तो दसवीं पास होनी चाहिए। देखिए, जो तो किसी अदर स्टेट के इसके लिए अप्लाई करने वाले तो उनके लिए क्या देखिए अनिवार्य रहने वाला है कि उन्होंने जो दसवीं की हो वो हिमाचल प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश के किसी इंस्टीट्यूशन से की हो। ये शर्त उन पर लागू नहीं होगी जो हिमाचल प्रदेश के ही निवासी हैं, यानी कि जो हिमाचली बोनाफाइड हैं। इसके अलावा देखिए, भारी परिवहन वाहन यानी एचटीवी का वैध लाइसेंस एवं भारी परिवहन वाहन चालन का तीन वर्ष का अनुभव होना अनिवार्य है। देखिए, एक बार फिर से बताता हूँ, आपका ड्राइविंग एक्सपीरियंस मांगा गया है तीन वर्ष का। इसके अलावा देखिए, आपके पास भारी परिवहन यानी कि भारी वाहन का लाइसेंस होना चाहिए जो वैलिड हो, और तीन वर्ष का अनुभव भी होना चाहिए। आपकी अगर मंथली सैलरी की बात कर, की जाए तो पंद्रह हज़ार तीन सौ साठ रुपये। अब हम बात करते हैं आवेदन की अंतिम तिथि, तो सात मार्च दो हज़ार तेईस उनके लिए जो गैर जनजातीय क्षेत्रों से आते हैं, और चौदह मार्च दो हज़ार तेईस उनके लिए जो दुर्गम जनजातीय क्षेत्रों से आते हैं। अब हम बढ़ते हैं आगे। तो अब हम आ, बात करेंगे कि किस श्रेणी के लिए कितने पद हैं। तो देखिए, सबसे पहले सामान्य वर्ग की अगर मैं बात करूं तो सामान्य वर्ग के अठानवे पद हैं। सामान्य वर्ग आर्थिक रूप से कमजोर यानी कि ईडब्ल्यूएस के स्थायी पद, सामान्य वर्ग स्वतंत्र यानी कि एक्स सर्विसमैन के लिए तेरह पद, और खिलाड़ी जो कि सामान्य वर्ग से आते हैं उनके लिए सात पद। अब हम बात करते हैं अनुसूचित जाति यानी कि एससी, पचास पद हैं। अनुसूचित जाति बीपीएल के नौ पद हैं। अनुसूचित जाति स्वतंत्र सेनानियों के लिए पाँच पद हैं। अनुसूचित जनजाति की अब बात करूं तो ग्यारह पद हैं। अनुसूचित जनजाति सब कैटेगरी है बीपीएल तो पाँच पद। अब हम बात करते हैं अन्य पिछड़ा वर्ग यानी ओबीसी, तो इनके लिए अट्ठाईस पद हैं। ओबीसी बीपीएल के लिए उन्नीस पद हैं। ओबीसी जो क्या कहते हैं उसे एक्स सर्विसमैन, उनके लिए चार पद हैं। अब आगे बढ़ते हैं, आयु सीमा व अन्य वांछित पात्रता की बात करते हैं। देखिए, आवेदक की आयु कितनी होनी चाहिए, तो आवेदक की आयु एक जनवरी दो हज़ार तेईस को अठारह से पैंतालीस वर्ष के बीच होनी अनिवार्य है। जो एससी एसटी के हैं उनको आयु सीमा में पाँच वर्ष की छूट दी जाएगी।
आवेदक की लंबाई 160 सेंटीमीटर होना अनिवार्य है। आवेदक के पास भारी परिवहन वाहन वैध लाइसेंस तीन वर्ष के अनुभव के साथ होना अनिवार्य है, जो मैं पहले ही बता चुका हूं कि आपके ड्राइविंग एक्सपीरियंस तीन साल का होना चाहिए और आपके पास भारी परिवहन का लाइसेंस होना चाहिए। आवेदक का शारीरिक व मानसिक रूप से स्वस्थ होना अनिवार्य है। आवेदक किसी भी सक्षम अधिकारी द्वारा पूर्व में सेवा से अनुशासनात्मक आधार पर निष्कासित ना किया गया हो या उसने किसी भी विभाग से ऐच्छिक सेवानिवृत्ति ना ली हो। आवेदक किसी भी न्यायालय से आपराधिक या नैतिक आधार पर दोषी करार ना दिया गया हो, ना ही कोई आपराधिक मामला किसी न्यायालय में लंबित हो। यदि आवेदक चयन प्रक्रिया में चयनित हो जाता है तो उसकी अंतिम नियुक्ति मेडिकल बोर्ड द्वारा जारी फिटनेस प्रमाण पत्र के अनुसार ही की जाएगी। स्वतंत्रता सेनानियों के बाढ़ के पदों का चयन हिमाचल प्रदेश सरकार की संबंधित अधिसूचना के अनुसार ही किया जाएगा। प्रारंभिक चालन परीक्षण पास किए अभ्यर्थियों का अंतिम चालन परीक्षण यानी कि फाइनल ड्राइविंग टेस्ट IDTR Sarkaghat में होगा व उनसे पाँच सौ रुपये परीक्षण शुल्क भी लिया जाएगा। तो आपका फाइनल ड्राइविंग टेस्ट होगा IDTR Sarkaghat में और आपसे पाँच सौ रुपये का पाँच सौ रुपये लिए जाएंगे किसके लिए? परीक्षण शुल्क के लिए। इसके लिए देखिए अब हम बात करेंगे कि आप अप्लाई कैसे करेंगे। तो अप्लाई करने के लिए आप निगम की वेबसाइट जो कि है W W W dot H R T C H P dot com से डाउनलोड किए जा सकते हैं, यानी कि आपको इसके लिए फिर ऑफलाइन ही आवेदन करना पड़ेगा। और जो आपको फॉर्म वो कहाँ से मिलेंगे, तो वो मिलेंगे आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है जो हिमाचल पथ परिवहन निगम की वेबसाइट है। वेबसाइट कौन सी? W W W dot H R T C H P dot com से डाउनलोड आप कर सकते हैं। इसके बाद देखिए, अगर आप वेबसाइट से प्राप्त नहीं करना चाहते तो आप निगम के सभी मंडलीय व क्षेत्रीय कार्यालयों से भी वहाँ जाकर भी आप जो जो आवेदन पत्र है वो प्राप्त कर सकते हैं। आवेदक को तीन सौ रुपये की राशि का डिमांड ड्राफ्ट या आईपीओ प्रक्रिया शुल्क के रूप में जमा करवाना होगा, जो कि संबंधित मंडलीय, उपमंडलीय क्षेत्रीय प्रबंधक के नाम पर मान्य होगा। आवेदन पत्र के साथ संबंधित दस्तावेज जैसे कि शैक्षणिक योग्यता प्रमाण पत्र, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, ओबीसी, बीपीएल प्रमाण पत्र, स्वतंत्रता सेनानी बाढ़ प्रमाण पत्र, चालक लाइसेंस की स्वयं सत्यापित छाया प्रतियों सहित यानी कि फोटोकॉपी हिमाचल पथ परिवहन निगम के मंडलीय कार्यालयों एवं निम्नलिखित क्षेत्रीय प्रबंधक कार्यालयों में दिनांक सात मार्च 2023 तक और जो जनजाति क्षेत्र से आते हैं वो चौदह मार्च 2023 शाम पाँच बजे तक जमा करवा सकते हैं। वहाँ पर जाकर आपको जमा करवाने होंगे। आवेदन पत्र भरने के बाद उसके साथ जो जो मैंने आपको फोटो कॉपीज बताई जो साथ में अटैच करनी है और आप कहाँ जमा करवाएंगे संबंधित जो भी जिनके कार्यालय हैं। आवेदक को आवेदन पत्र पर अपना मोबाइल नंबर लिखना होगा। प्रार्थी को साक्षात्कार यानी इंटरव्यू में उपस्थित होने के लिए किसी भी प्रकार का यात्रा दैनिक भत्ता दे नहीं होगा, वैसे भी कौन देता है। प्रार्थी जिस कार्यालय में अपना आवेदन जमा करवाएगा उसका प्रारंभिक चालन परीक्षण यानी कि प्रीलिमिनरी ड्राइविंग टेस्ट संबंधित मंडलीय कार्यालय क्षेत्र में होगा। देखिए एक होगा आपका प्रारंभिक ड्राइविंग टेस्ट यानी कि प्रीलिमिनरी, ठीक है, वो आपका कहाँ पर होगा, जो आपका संबंधित मंडलीय कार्यालय क्षेत्र वहाँ पर होगा। और जो फाइनल ड्राइविंग टेस्ट होगा वो होगा आपका I D T T R Sarkaghat में। तो देखिए ये दे रखा है कि आप किस क्षेत्र से अप्लाई करेंगे और आपका जो मंडलीय कार्यालय वो कहाँ पर होगा, आपको कहाँ पर फॉर्म जमा करवाने हैं। तो क्षेत्र का नाम है और नीचे मंडलीय कार्यालय दे रखा है शिमला। तो इस क्षेत्र कौन क्षेत्रीय कार्यालय सुंदरनगर क्रमांक फाइव। तो देखिए ये दे रखा है मंडी कार्यालय शिमला में के अंदर जो जो भी क्षेत्रीय कार्यालय आते हैं वो नीचे दे रखे हैं। मंडलीय कार्यालय शिमला में के अंदर आते हैं रिकांगपिओ, रामपुर, रोहड़ू, ये सारे ही दे रखे हैं। ये सारे कहाँ पर जमा कराएंगे, जो जमा करवाएंगे अपने मंडलीय कार्यालय या क्षेत्रीय कार्यालय में भी जमा करवा सकते हैं। इसलिए धर्मशाला का आप देख सकते हैं, पालमपुर, बैजनाथ, धर्मशाला, पठानकोट, चंबा, नगरोटा, बंगवा, जहाँ पर इनके क्षेत्रीय कार्यालय हैं। और हमीरपुर की बात करें तो वो हमीरपुर में। मंडी के आप ये देख सकते हैं और मंडी कार्यालय के अंतर्गत ही आपके जो बाकी के भी आते हैं। देखिए हमीरपुर में और भी हैं, हमीरपुर में है हमीरपुर, देहरा, ऊना, बिलासपुर, नालागढ़। हम मंडलीय कार्यालय हमीरपुर के अंदर कौन कौन से क्षेत्रीय कार्यालय आते हैं, कार्यालय आते हैं वो मैंने आपको बता दिए। मंडी के अंदर कौन कौन से क्षेत्रीय कार्यालय आते हैं वो भी मैंने आपको बता दिए। आवेदन पत्र केवल उपरोक्त मंडलीय कार्यालयों या क्षेत्रीय कार्यालयों में ही जमा किए जाएंगे। जी हाँ, देखिए आपने जो आवेदन पत्र जमा करवाना है या तो आप क्षेत्रीय कार्यालय में या फिर मंडलीय कार्यालय में ही जमा करवा सकते हैं। आप जहां से भी देखिए अप्लाई करने वाले हैं तो आप देख सकते हैं कि मेरा क्षेत्रीय कार्यालय कौन सा मुझे पड़ेगा या मेरा मंडलीय कार्यालय कौन सा है, तो वहाँ पर ही आप जाकर इन आवेदनों को, आवेदन पत्रों को जमा करवाएंगे। कोई भी आवेदन पत्र जो सीधे मुख्य कार्यालय को प्रेषित होगा स्वीकार्य नहीं होगा। मुख्य कार्यालय में प्राप्त आवेदन पत्रों को रद्द समझा जाएगा। बिना प्रक्रिया शुल्क के प्राप्त आवेदन पत्र मान्य नहीं होंगे। जी हाँ, यानी कि फीस सबसे पहले आपकी सबमिट होनी चाहिए, चाहे आपका आवेदन पत्र सबमिट ना हो। तो देखिए इतनी ही जानकारी दे रखी है और नीचे शायद इन्होंने दे रखा है कि जो आपका आवेदन पत्र होगा वो किस तरीके से आपको दिखेगा। तो इस तरीके से जो आपका आवेदन पत्र रहने वाला है, तो ये आप देख सकते हैं। फ़ोटो लगेगी जैसा भरकर आपने कहाँ पर भेजना है, मंडलीय कार्यालय या क्षेत्रीय कार्यालय में। तो यही था आज की वीडियो में, जो नोटिफिकेशन था और इसमें जो भी जानकारी थी वो मैंने आपके साथ शेयर की है। तो वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको देखिए इस तरीके के महत्वपूर्ण नोटिफिकेशन आगे भी आपके लिए लेकर आता रहूँगा, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और एक जो भी आप कमेंट करना चाहें तो वो भी आप कर सकते हैं।